लेकर एक खोज रहे हैं तो उनको जीतने किये तो बाती नहीं कर सकते हैं पोठी नहीं देंगे वो बढ़ चरकर इसको 400 पार ले जाने का मूड बना दी है इसलिए लोग वो सरकार बनानी की और सरकार गिरानी के बाते करते हैं लेकिन संगतन का जमीनी स्थर जमीन छोड़ पर एक तरफ जो है देखा जा रहा है कि भाजपा अपना परत्याशी जो है मैदान में उतार दिया है वहीं पर देखा जाए कि गड़ बंदन जो है वो अभी तक अपना परत्याशी को अभी तक मैदान में उतार नहीं पाई है फिलहाल जो जिस तरीके से देखा जा रहा है कि राजनितिक गल्यारों में अटकले जो है वो शुरू हो गई है जहां पर परत्याशियों के कई नाम सामचेहरा जो है वो सामने आ रहा है लेकिन क्या है सही क्या नहीं अभी मैं बताऊंगी क्यूंकि जिस तरीके से मैं खड़ी हूँ जमशेद पूल के चौक चराहों से मैं यहां पर ग्राउंड जीरो से एक रिपोर्ट दोंगी क्योंकि जिस तरीके से देखा जा रहा है कि जेमें से जो है परत्याशी के तौर पर जो लोग सबाचुनाओं के जो परत्याशी के तौर पर तुकुना अलसारंगी को लाने की बात सामने आ रही है क्या सचाई है क्या प्रतियाशी आते हैं तो किस तरीके से क्या बोलेंगे क्या कहेंगे तो इंडिया गडबंदन पूरा इंडिया नहीं रहा चुका है आज उनके घटक दल जो है वह गडबंदन तोड़ चुके हैं आपको हमको सबको पता है कि उनके जो सयोगी जल्ट है जैसे पच्छिम मंगा अब कर दी आपने जितने बटेंसों की खुष्णा कर दी है इनके घटक दल जो सरकार में जो अभी है वर्तुमान में जो दोनों दल हैं ओंग्रेस और जैमेम और बाकी जितना भी घटबंदन की जो सरकार बनी है इसके इनका गड़बनदन इतना कम्जोर है कि अभी तेक पारे चुनाओं सर पर है घोष्णा हो चुकी है एक महिना में अंतर में चुनाओं है और अपना प्रत्यासी अभी तो गोशित नहीं आप झाल गूशित पर ऐसा है कि अपने प्रत्यासी घोष्णा पर विराम कल रात्तरी में लगा दिया उन्हों ने खुद अपने जो फेस्बूक अकाउंट पर और अपने एक्स अकाउंट पर उन्हों ने डाला कि अपवाएं हैं इस पर ध्यान ना दे और जहां तक हमें लग रहा है कि वह करवाई भी करना जैसे उसे बात हुई थी हमारी तो उन्हें ने बताया कि मैं जो गलत अपवाव फैला रहे हैं जो कुछ न्यूस चैनल उन पर भी करवाई करने पर जा रहे हैं और मुझे लगता वेर्म करना है कि संगतन को चिंतन करना वीशा है उनक Corona कि संगठन को कि संस्था देख रहे हैं लेकिन संगठन का संगठन का जमिनिस्तर जमीन छोड़ चुका है उनका अभी तक आपनाा पाराटी का जोग सभा चुनाओं को किस तरीके से देख रहे हैं क्या बोलेंगे इस पर देखिए विपक्स जो गटबंधन है इंडी गटबंधन उसके पास ना नियत है ना कोई विचारधारा है बेमेल गटबंधन बना हुआ है और ऐसी स्थिती है मोधी का इतना इनको भय है मोधी के विकास के से मोधी के जो उनका प्रभाव राजनीती है प्रभाव शाली उसे इनको इतना भय हो गिया है कि इनको कोई कैंडेट चुनाओं लड़ने के लिए नहीं मिल रहा है कोई त्यार नहीं हो रहा है और वर्तमान ज किस तरीके से देखते हैं क्योंकि अब जो है बहुत सरगर्मियां जो है वो बढ़ती चली जा रही है किस तरह का प्रत्याशी जो है प्रत्याशी तो हमें पहले घोसित हो चुका है विद्धुत्वरन महतो जी और अब की बार वो और भी रिकॉर्ड तोड़ वोटों से वह जीतने वाले हैं कहीं ऐसा भी चेहरा आ सकता है कि उसको अगर जो सामने तक्कर दे सके यह तक यह कोई नहीं है मिद्धेश के यशश्वी प्रधानमंत्री माननियस्री नरेंद्र मोदीजी ने जो नारा दिया है अब की बार 400 पर आप कुद देखेंगे कि कहीं न कहींगो पूरा होता वह दिखा रहा है विपक्ष का जो एक इन्होंने जो गडबंदन मनाया है इनको खोजने पर प्रत्यासी नहीं मिल रहा है डिवरी लेकर यह खोज रहा है तो उनको जीतने की यह तो बाती नहीं कर सकते हैं तो आपने सुना कि जिस तरीके से कुनाल सारंगी का जारखन मुक्ती मौरचा में जाना जो कहा जाएंगे तो इस पर उन्होंने विराम लगा दिया है और यह कहा जाएंगे और इस पर अव्भा को ना फ्हलाएं क्योंकि वो अभी भारतिय जनतापार्टी में ही है और भारती जन्ता पार्टी के लिए ही काम करेंगे चम्शेद बूसे लाला जबी 22 को हर भिरहनी का ये सपना स्वास्ट परिवार हो अपना तीन सहेलिया जो की घ्रहनी है और जिन होने बहुत करीब से अपने परिवार की जेरूरेट समझी है उसी सपने को साकार करने के लिए आप लोगों के बीच भावना कच्ची घानी सरसू का देल लाई है शुत्ता ही हमारी पहचान है और हम आपसे बादा करते हैं कि मिलावट की कोई गुझाईश नहीं होगी कोहलू द्वारा निर्बानित सरसू के देल के केई फाइदे हैं जैसे कि भराव को दस्तों ना परवार आपको हेल्थी रखना और इसे शर्दीर की मालिश के लिए भी उप्यों किया जा सकता है हमारे पूर्वजों ने भी इसका खूप जमकर सेवन किया है आप भी अपना भरोसा रख कर भावना कच्ची की सरसू के देल का एक बार इस्दमाल करें क्योंकि आपका भरोसा की रेट ममारी तांगरी आए हम एक परिवार मिलकर पिस सम्दे को सच बनाए आपका स्वास्त्य हमारी दाख मिक्ता धन्यवार